Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कल तो मेरा वीडियो नहीं आ पाया था क्योंकि मैं थोड़ा व्यस्त थी अपने पर्सनल काम की वजह से। तो फ्रेंड्स, आज मैं थोड़ा सा अपने गार्डन का व्यू दिखाऊंगी और एक बहुत ही खूबसूरत विंटर प्लांट dianthus जो है उसकी केयर टिप्स बताऊंगी और कौन-कौन से कलर्स मेरे पास है, मैंने अपने गार्डन में कौन-कौन से dianthus के प्लांट ऐड किए हैं वो भी दिखाऊंगी। तो उससे पहले फ्रेंड्स, मेरे गार्डन के फ्लावर दिखाती हूँ कि कौन-कौन से फ्लावर्स खिले हैं, क्योंकि जो भी खूबसूरत फ्लावर्स मेरे गार्डन में खिलते हैं मैं आप लोग से ज़रूर शेयर करती हूँ। और हर कोई चाहता है कि अच्छे-अच्छे फ्लावर्स, सुंदर सुंदर फ्लावर्स सब कोई देखें, तो इसी वजह से फ्रेंड्स मैं भी आप लोग से शेयर करती हूँ। और देखिए मेरे गुलदाउदी में कितनी अच्छी फ्लावरिंग चल रही है अभी। और मेरे पास गुलदाउदी के भी बहुत सारे कलर्स हो गए हैं, तो उन सबको मैं कटिंग से सेव करके रखूँगी नेक्स्ट ईयर के लिए। और पिटूनिया देखिए, पिटूनिया में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है। और ये जो तीन प्लांट है गुलदाउदी के, मैंने नए ऐड किए थे, आप लोग से शेयर भी किया था, वाइट और डार्क पिंक और रानी कलर। तो बहुत ही खूबसूरत, देखिए इनमें कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और ये मेरा पॉन्सिटिया, तो विंटर प्लांट्स हैं उनमें अच्छी फ्लावरिंग हो रही है, तो उसके लिए फ्रेंड्स हमें फर्टिलाइज़र भी देते रहना है। ये डॉग फ्लावर, क्योंकि समय समय पर यदि हम विंटर प्लांट को फर्टिलाइज़र देते हैं तो उनमें अच्छी फ्लावरिंग होती है। और इस तरह से देखिए मेरे यहाँ पर गुलदाउदी के जितने भी वैरायटी है सबको मैंने रखा है और डहेलिया के भी प्लांट मैंने यहीं पर शिफ्ट कर दिया है। और ये मेरे टेरिस के दूसरे साइड का गार्डन है। ये देखिए मेरा कटिंग से लगा हुआ हिबिस्कस का प्लांट है और देखिए इसमें कल शायद ये खिलेंगे और एक फ्लावर और आया है। तो इसको आप लोगों ने बहुत पसंद किया था, इसमें मेरे व्यू भी बहुत ज़्यादा आए हैं फ्रेंड्स, उसके लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। और छोटी सी छोटी कटिंग आप विंटर में भी लगा सकते हैं। मैंने भी अभी आप लोग से शेयर किया था, हिबिस्कस की कटिंग मैंने बहुत सारी बंचेज में लगाई है और मुझे लग रहा है कि वो सारी ग्रो हो जाएंगी क्योंकि उनकी पत्तियां बिल्कुल न्यू सी हो गई हैं, बिल्कुल फ्रेश हो गई हैं। तो जब वो अच्छे से उनकी ग्रोथ बढ़ जाएगी तो मैं आप लोग से ज़रूर शेयर करूंगी। तो कटिंग्स भी आप अभी लगा सकते हैं विंटर में, दिसंबर में भी कटिंग आप लगा कर देखिए। और हम अगर गार्डनर्स हैं फ्रेंड्स तो हमको कुछ ना कुछ करते ही रहना चाहिए, निराश नहीं होना चाहिए। कुछ भी कटिंग कोई किसी भी मौसम पे लगा के देखना चाहिए, अगर लग जाती है तो हमारे गार्डन को एक नया प्लांट मिल जाता है और हमें भी बहुत खुशी होती है। और इधर सारे मेरे हिबिस्कस के प्लांट देखिए, सॉरी हिबिस्कस के नहीं, गुलदाउदी के फ्लावर्स हैं, देखिए कितना खूबसूरत दिख रहा है। और यहाँ पर तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि पूरा बंचेज में फ्लावर्स आते हैं। और कैलेंडुला देखिए, कैलेंडुला में इस बार मुझे बहुत अच्छी सीडलिंग मैं लेकर आई थी और बहुत ही अच्छे कलर्स मेरे को मिले हैं, क्योंकि मैंने भी सोचा नहीं था कि मुझे इतने अच्छे कलर्स मिलेंगे कैलेंडुला के। और भी मैं दिखाती हूँ मेरे पास जो इनमें फ्लावरिंग हुई है फ्रेंड्स। और देखिए इसमें कितनी क्वांटिटी में फ्लावरिंग चल रही है और इसके फ्लावर्स बिल्कुल बहुत ही लाइट येलो कलर के हैं और बहुत ही खूबसूरत, एक क्रीमी कलर जैसा होता है उस टाइप का येलो है फ्रेंड्स। और ये तो बिल्कुल डार्क येलो है, बहुत ही खूबसूरत है ये वाला फ्लावर जो है।
और इसमें भी देखिए कितनी कलियाँ हैं और कितने सारे फ्लावर्स आए हैं। तो कैलेंडुला के प्लांट भी ज़रूर अपने गार्डन में आप ऐड कीजिए। विंटर का एक ब्यूटीफुल फ्लावर्स वाला प्लांट है ये। और इनके जो फ्लावर है बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं, बहुत ही सुंदर रहते हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये वाला देखिए फ्रेंड्स, ये ऑरेंज कलर के इस तरह से दिखते हैं। जब इनकी कलियाँ होती हैं तो बिल्कुल डार्क मैरून कलर के होते हैं और जब खिल जाते हैं तो इस तरह से दिखते हैं। कितने खूबसूरत लग रहे हैं देखिए। तो मेरे पास और ये बिल्कुल डार्क ऑरेंज कलर का है, ये अच्छे से अभी खिला नहीं है, ये कल खिलेगा। और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, बीच में बिल्कुल मैरून कलर का। तो चलिए फिर बात करते हैं फ्रेंड Dainthus के बारे में। तो उससे पहले मैं दिखाती हूँ मेरे पास कितने सारे प्लांट हैं Dainthus के, और देखिए कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग हो रही है। और ये विंटर का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। और विंटर में ही नहीं फ्रेंड्स, यदि आप इसकी देखभाल अच्छे से करते हैं तो ये साल भर फ्लावर्स देता है। ये जो पिंक वाले हैं ये तो मेरे गार्डन में साल भर तक अच्छी फ्लावरिंग किया है और ये कटिंग से मैंने लगाया है। और ये पिंक वाला भी मैंने कटिंग से, ये दोनों, ये जो तीनों प्लांट है सामने में जो दिख रहे हैं, ये मेरे पिछले साल के प्लांट हैं। और इन सबको तो मैंने नया अपने गार्डन में ऐड किया है। और इसमें भी देखिए कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग हो रही है। तो चलिए सबसे पहले इसकी मिट्टी के बारे में बात कर लेते हैं। तो Dainthus के प्लांट के लिए फ्रेंड्स आप बिल्कुल वेल ड्रेन मिट्टी बनाइए, जिसमें एक भाग मिट्टी ले लीजिए, एक भाग राइस हस्क है तो राइस हस्क, यदि आपके पास कोकोपीट है तो कोकोपीट, एक भाग सेंड, वर्मी कंपोज्ड एक भाग, नीम खली और फंगीसाइड पाउडर और एप्सम सॉल्ट। इस तरह से आप इसकी मिट्टी तैयार कीजिए। और प्लांट को आप चाहें तो इसके बेबी प्लांट्स भी नर्सरी से ला सकते हैं या फिर बना बनाया प्लांट नर्सरी से थर्टी रुपीज़ फोर्टी रुपीज़ में मिल जाते हैं, वो भी आप ला सकते हैं। तो प्राइस का कोई इशू नहीं है फ्रेंड्स, मैं कभी-कभी प्राइस भी बताती हूँ, कई लोग के कमेंट्स भी आते हैं कि इतने ज़्यादा प्राइस कैसे हैं मैम, आप झूठ बोल रही हैं या जो भी। तो फ्रेंड्स अलग-अलग नर्सरी में अलग-अलग रेट होते हैं, कोई तो ट्वेंटी रुपीज़ में भी मिल जाते हैं। अब उसमें कोई कहेगा कि आपको ट्वेंटी रुपीज़ में कैसे मिल गए, तो ये तो नर्सरी वाले के ऊपर डिपेंड करता है कि कितने प्राइस रखते हैं। तो इस तरह से आप इसकी मिट्टी तैयार कर सकते हैं और इसे बिल्कुल सनलाइट में रखिए। आप जहाँ पर दिन की अच्छी धूप आती है, दिन भर की धूप आती है, ऐसे जगह पर इसे प्लेस कीजिए, जिससे कि इनमें फ्लावरिंग भी बहुत अच्छे से होगी और आपका प्लांट भी बहुत हेल्दी रहेगा। तो फ्रेंड्स ये हो गए। और आप इसे कौन-कौन से फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, देखिए ये वाला कलर तो मुझे बहुत ही पसंद आया, बिल्कुल वेलवेट की तरह है फ्रेंड्स, डार्क कलर है एकदम। और इसमें फर्टिलाइज़र हम कौन-कौन से देंगे, तो मैं इसमें फर्टिलाइज़र सबसे पहले तो मैं वर्मी कंपोस्ट देती हूँ। और विंटर का है प्लांट तो इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र देना भी ज़रूरी है और लिक्विड ही बे-, बे-, बेहतर रहता है। तो सरसों खली, नीम खली और Vermi compost, Epsom salt, N P K nineteen nineteen, इस तरह से आप रात में भिगा दीजिए और पानी में भिगा दीजिए, सरसों खली, नीम खली जितने भी मैंने बताया है, और उसे तीन दिन तक आप ऐसे ही रहने दीजिए। उसके बाद चौथे दिन आप इसको लिक्विड को वन टेन के रेशो में आप सभी प्लांट को दीजिए, जिससे कि आपका प्लांट बहुत हेल्दी होगा। और फ्रेंड्स, यदि आप लिक्विड कैसे बनाते हैं फर्टिलाइज़र, तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं लिक्विड फर्टिलाइज़र सरसों खली की मैं कैसे बनाती हूँ, मैंने वीडियो डाला है। तो इस तरह से इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए। और फ्रेंड्स, जब इनके फ्लावर्स अच्छे से खिल जाते हैं तो स्पेंड फ्लावर आप हटा दीजिए। जब फ्लावर सूख जाते हैं तो इनको आप कट करके हटा दीजिए, जिससे कि इनकी ब्रांच भी बहुत सारी ब्रांच आएंगी और फ्लावर्स भी बहुत सारे क्वांटिटी में फ्लावर्स मिलेंगे। तो इस तरह से आप फूल जो हैं पौधों से हटा दीजिए और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांच भी आएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग करेंगे। और फ्रेंड्स, आपको ध्यान देते रहना है, केटरपिलर का ध्यान देते रहना है, या फिर कोई भी इंसेक्ट अटैक होता है उसका भी आपको ध्यान देना है, इंसेक्टिसाइड अप्लाई करते रहना है। तो आप लोगों ने तो देखा है मेरे गार्डन में कितने ज़्यादा कैटरपिलर हो गए थे और मैंने बहुत सारे हटाए भी और इंसेक्टिसाइड भी अप्लाई किया है। और ब्लैक कलर के छोटे-छोटे से कीड़े भी हो जाते हैं, तो आप इंसेक्टिसाइड अप्लाई कीजिए मार्केट से, जो भी आपको अच्छा लगता हो वो लाकर आप इंसेक्ट अटैक होता है तो इंसेक्टिसाइड अप्लाई कीजिए। एन पी के नाइनटीन नाइनटीन का स्प्रे करते रहिए आप, और फंगिसाइड का स्प्रे तो आपको करना ही है। फंगिसाइड पाउडर का स्प्रे आप पंद्रह से बीस दिन में प्लांट में ज़रूर कीजिए और एप्सम सॉल्ट का स्प्रे कीजिए। और गमले में भी चाहें तो आप एप्सम सॉल्ट एक चम्मच और एन पी के नाइनटीन नाइनटीन एक चम्मच डालकर गुड़ाई कर सकते हैं, जिससे कि प्लांट बहुत अच्छे से ग्रोथ भी लेगा और ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग भी होगी। तो इसे हम कटिंग से भी अपने घर पर लगा सकते हैं फ्रेंड्स। मैंने भी कटिंग बहुत सारे लगाए हैं अपने गार्डन में, और आप भी अपने एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो मैंने हमेशा आप लोग से यही कहा है कि जब भी आप प्लांट लाते हैं तो कोशिश यही कीजिए कि आपके एक प्लांट से आपके गार्डन में बहुत ज़्यादा प्लांट आप तैयार कर सकें। और मैंने तो ऐसा ही किया है और मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। तो चलिए मेरे कटिंग दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये कटिंग मैंने अभी लगभग मुझे चार से पाँच दिन हुआ है। तो जब भी आप कटिंग लगाते हैं तो एकदम से फ्रेश नहीं होता है। जब इनकी पत्तियां फ्रेश होने लगेगी तो आपको पता चल जाएगा कि पत्तियां बिल्कुल ताज़ी दिखने लगेगी, मतलब हमारा प्लांट ग्रो हो रहा है। और यहाँ पर देखिए, ये मैंने लगभग पंद्रह दिन हो गया होगा इसे लगाए मुझे, तो इनकी पत्तियाँ बिल्कुल फ्रेश है। ये देखिए कितनी अच्छी है, कुछ में तो न्यू पत्तियाँ आने भी लगी है, आपको दिख रहा होगा कैमरे में। तो Dianthus की कटिंग आप चाहें तो सैंड में भी लगा सकते हैं, कोकोपीट में लगा सकते हैं, या हाफ पार्ट मिट्टी हाफ पार्ट सैंड में भी लगा सकते हैं। तो ये वाला जो आप देख रहे हैं ये मेरा कोकोपीट में लगा हुआ है फ्रेंड्स। सारे कटिंग मैंने कोकोपीट में लगाए हैं और जो ग्लास में मैंने दिखाया है वो हाफ पार्ट मिट्टी और हाफ पार्ट रेत में मिलाया है मैंने और लगाया है। और प्योर रेत में भी लगा सकते हैं आप, जिससे कि इनकी कटिंग जो है बहुत अच्छे से सक्सेस भी होती है और सैंड में भी रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। तो इनकी कटिंग भी आप अभी भी लगा सकते हैं, दिसंबर के मंथ में भी आप लगा सकते हैं और बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं।
तो बस फ्रेंड्स, आज का मेरा यही टॉपिक था कि किस तरह से हम Dainthus Plant की केयर करें, मिट्टी कैसे बनाएं, कैसे जगह पर प्लेस करें, इंसेक्टिसाइड कैसे अप्लाई करें, कौन-कौन से फर्टिलाइज़र दें और कटिंग कैसे तैयार करें। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो ज़रूर आप लोग को अच्छा लगेगा फ्रेंड्स, और यदि अच्छा लगेगा तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मेरे जो न्यू फ्रेंड है वीडियो ज़रूर देखते हैं मेरा, लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। तो आगे और भी मैं बहुत अच्छे अच्छे जानकारी के वीडियो आप लोग के लिए लाते रहूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे गार्डन में इतने सारे कलर्स के मैंने प्लांट ऐड किए हैं Dianthus के, और इन सबको मैं ज़रूर सेव करके नेक्स्ट ईयर के लिए ज़रूर बचाऊंगी मैं। तो आप भी अभी कटिंग लगाइए और अपने गार्डन में ज़्यादा क्वांटिटी में प्लांट तैयार कीजिए। और वैसे भी नर्सरी में प्लांट के रेट भी काफ़ी महंगे हो गए हैं, तो अपने घर पर ही प्लांट तैयार करने की कोशिश कीजिए फ्रेंड्स, मेरी तो यही सलाह है। और गा-, नर्सरी से भी ला सकते हैं। तो इस तरह से मेरे Dianthus के प्लांट बताइएगा ज़रूर मेरे प्लांट आप लोग को कैसे लगे और मेरे प्लांट हेल्दी हैं कि नहीं। तो इसी आशा के साथ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो ज़रूर मैं और लाऊंगी। कल तो मेरा गैप हो गया था पर्सनल रीज़न के वजह से। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.